मुझा नमस्कार दोस्तो आज हम वाई नॉट 12 क्रीम के बारे में चानेंगे तो यह मेरे पास आप देख सकते वाई नॉट 12 क्रीम मौञँ छोकि एक इंटिमेंट क्रीम है तो अब इसका यूज किया है वाई नॉट 12 क्रीम है वो फूरसो के लिंग की साइज बढ़ाने के लि जिसकी पज़े से वाई-012 क्रीम पूरुसों की लिंग की साइज को बढ़ाता है उसमें मदद करता है ठीक है तो पहले हम जानते हैं इसकी कमनी है आप यह देख सकते हैं यह जी लेबोरेटरी कमनी वाई-012 क्रीम मनाता है और इसकी प्राइस की बात करें तो यह 3.95 की क्रीम तो आप देख सकते कुछ इस तरह का वाइनोट वेल क्रीमा इंपिमेंट क्रीमा ठीक्ता है तो दोस्तों अब हम जानते हैं इसमें कंपोजिशन क्या कि ककर अब अब हम यहां पर देख सकते एक गलाइस्रीन और दूसरा है अलोई स्पाइब तो यह दोनों हैं गलाइस्रीन और अलोवेरा वह एक लूबौीकंट की तरह यूज होता है और जो लिंग की स्कीन को स्मूथ बनाता है सूथिस करता है इसे स्मूथ बनाता है जिसकी बज़े से लिंग को पेनिट्रेट करने में योनी के अंदर डालने में आसानी होती है अब दुसरा कंपोनें की बात करें में इन कंपोनेंट वह है सेरे नौवा से सिरुलाटा क्या है ? वह सी दिवास में जो है क कम और प्रोस्टेट ग्लांड रहती है उसके रिलेटेड कोई प्रोब्लेम हो तो उससे वह क्योर करता है सेरनवा से रूलाटा और प्रोस्टेट ग्लांड है प्रोस्टेट के लिंग के नीचे के भाब में रहती है जिसमें से प्रोस्टेट गलांड की बचे से ही फीरिय का जो निर्मान होता है तो यह प्रोस्टेट गलांड से related problem को सही करता है और अब हम देखे तो दुसरा एक इसमें oil है वह जिंसेंग ओईल यह जीनसेंग ओईल यह पुरुसों की गामो तेज़ना बठाता है और वो पुरुसों के लिंग को बड़ा बनाने में यूज होता है उससे मदद करता है ठीके अब उसके बाद आता है इसमें देखो एल आरजीनीन तो यह एल-ारजीनीन एक प्रोटीन है जो क्या करता ह वह एक नाइट्रिक ओक्सेड नाम का केमिकल बनाता है यह नाइट्रिक ओक्सेड केमिकल होता है वह इसमें ज्यादा मात्रा में खुन पेकत्रित हो जाता है क्योंकि उसकी साइज बड़ी हो जाती है तो जिसकी बज़े से लिंग का साइज बढ़ता है और लिंग खड़े पोजिशन में आ जाता है तो यह एल आरजिनीन का उजूज है अब हम देखे तो दूसरा इसमें है वो है सोजाबीन ओईल और अलमंड ओईल तो यह सोजाबीन ओईल और अलमंड ओईल मसाज करने में यूज होता है और वो मास पेशियों को मजबूत बनाता है जिसमें क्यूंकि उसमें विटामीन फी रहता है तो यह सोजाबीन ओईल और अलमंड ओईल पेनिस की जो अंदर मास पेशिया होती है उसे बड़ा बनाता है और उसे मजबूत बनाता है तो ये सबी आयुर्वेदिक content इस cream में डाले गए है जिसकी बज़े से ये link को बड़ा बनाने में और जो संभोग से related कोई भी problem है तो उसे cure बनने में ये use होता है cream why not 12 cream ठीक है तो दोस्तों अब हम जानते हैं इसका use किस तरह से करना है ये cream glow किस तरह से link के उपर apply करना है तो आप देख सकते हैं इसके साथ में एक ये परची भी आती है यहां पे आप देख सकते हैं कि why not 12 intimate cream इसका direction for use यहां पे दिया गए English में तो इसमें ये लिखा है कि अपने पहले अपने private part को साफ कर दीजिए और उसके बाद पानी से थो डाले और उसके बाद में आप थोड़ी सी मात्रा पानी से थोड़ी सी मात्रा में या फिर जरूरी मात्रा में cream ले और उसे अपने link के उपर gentle massage कीजिए और इसे आच या 10 मि पानी से रहने देना है और फिर 40 मिनिट के बाद आपको cream पानी से वोस कर देनी है तो इस तरह से रोजाना आपको दिन में एक बार मसाज करना है तो दोस्तों ये था हमारा review why not well cream के बारे में और why not well cream के side effect देखे तो इसका कोई side effect नहीं है क्योंकि ये केवल बाहरी प्रयोग के लिए ही use होता है और ये इसमें आहिरवेदिक content डाले गए जिसकी बज़े से इसके कोई side effect होने की संभावना नहीं है और अगर आपको ऐसा अच्छा लगे कि आपको स्कीन में irritation हो या link में irritation हो खुझ नहीं हो तो इसे तुरंटी को आपको यूज करना पाए करती है और अपने पर इस से लागे में साइब से इसकी हो तो दोस्तों ये थी जानकरी 5.12 तो अगर आपको ये अच्छा लगे में आपको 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 आ